पुत्रदा एकादशी व्रत कता महराज युधिष्ठिर ने पूछा हे भगवान, आपने सफला एकादशी का माहात में बताकर बड़ी कृपा की अब कृपा करके यह बतलाईए कि पौश शुकल एकादशी का क्या नाम है, उसकी विधी क्या है और उसमें कौन से देवता का पूजन किया जाता है? भक्तवत्सल भगवान श्रीकृष्ण बोले हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है इसमें भी नारायन भगवान की पूजा की जाती है इस चर और अचर संसार में पुत्रदा एकादशी के व्रत के समान दूसरा कोई व्रत नहीं है इसके पुण्य से मनुष्य, तपस्वी, विध्वान और लक्ष्मिवान होता है इसकी मैं एक कथा कहता हूँ, सु तुम ध्यान पूर्वक सुनो भद्रावती नामक नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्ज करता था उसके कोई पुत्र नहीं था, उसकी स्त्री का नाम शैव्या था वहने पुत्री होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी राजा के पितर भी रो रोकर पिंड लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद हमको कौन पिंड देगा राजा को भाई, बांधव, धन, हाथी, घोडे, राज्य और मंत्री इन सब में से किसी से भी संतोश नहीं होता था वो सदैव यही विचार करता था कि मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंड दान करेगा बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का आर्ण, मैं कैसे चुका सकूँगा जिस घर में पुत्र न हो, उस घर में सदैव अंधिरा ही रहता है इसलिए पुत्र उत्पत्ती के लिए प्रयत्न करना चाहिए जिस मनुष्य ने पुत्र का मुख देखा है, वह धन्य है उसको इस लोक में यश और परलोक में शांती मिलती है अर्थाद, उनके दोनों लोक सुधर जाते हैं पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र, धन आदि प्राप्त होते है राजा इसी प्रकार राद दिन चिंता में लगा रहता था एक समय तो राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का निश्चे किया परंतु आत्मघात को महान पाप समझ कर उसने ऐसा नहीं किया एक दिन राजा ऐसा ही विचार करता हुआ अपने घोडे पर चड़कर वन को चल दिया तथा पक्षियों और व्रिक्षों को देखने लगा उसने देखा कि वन में म्रिग, व्याग्र, सुवर, सिंह, बंदर, सर्प, आदि सब भ्रमन कर रहे हैं हाथी अपने बच्चों और हधिनियों के बीच घूम रहा है इस वन में कहीं तो गीदड अपने करकर स्वर में बोल रहे हैं कहीं उल्लू ध्वनी कर रहे हैं वन के द्रिश्यों को देखकर राजा सोच विचार में लग गया इसी प्रकार आधा दिन बीच गया वह सोचने लगा कि मैंने कई यग्य किये ब्राह्मनों को स्वादिष्ट भोजन से त्रिप्त किया फिर भी मुझको दूह की प्राप्त हुआ क्यों? राजा प्यास के मारे अत्यंत दूह की हो गया और पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा थोड़ी दूरी पर राजा ने एक सरोवर देखा उस सरोवर में कमल खिले थे तथा सारस, हंस, मगर मच्च, आदि विहार कर रहे थे उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम बने हुए थे उसी समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे राजा शुभ शकुन समझ कर घोडे से उतर कर मुनियों को दंडवत प्रणाम करके बैठ गया राजा को देखकर मुनियों ने कहा हे राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन है तुम्हारी क्या इच्छा है, सो कहो राजा ने पूछा, महराज, आप कौन है और किसलिए यहां आए है, कृपा करके बताईए मुनि कहने लगे कि हे राजन, आज संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है हम लोग विश्वदेव हैं और इस सरोवर में स्नान करने के लिए आए हैं यह सुनकर राजा कहने लगा कि महाराज मेरे भी कोई संतान नहीं है यदि आप मुझ पर प्रसन्न है तो एक पुत्र का वर्दान दीजिए मुनि बोले हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है आप अवश्य ही इसका वरत करें भगवान की कृपा से अवश्य ही आपके घर में पुत्र होगा मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उसी दिन एकादशी का वरत किया और द्वादशी को उसका पारण किया इसके पश्चात मुनियों को प्रणाम करके महल में वापस आ गया कुछ समय बीतने के बाद राणी ने गर्भधारण किया और नौ महीने के पश्चात उनके एक पुत्र हुआ वह राजकुमार अत्यंत शूरवीर यशस्वी और प्रजापालक हुआ श्री कृष्ण बोले हे राजन पुत्र की प्राप्ती के लिए पुत्रदा एकादशी का वरत करना चाहिए जो मनुष्य इस माहात्मे को पढ़ता या सुनता है उसे अंत में स्वर्ग की प्राप्ती होती है